हेलो एवरीवन, ReenaKitchen में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? I hope आप लोग अच्छे होंगे, मस्त होंगे। आज हम बहुत ही कम सामग्री में बहुत ही टेस्टी barfi ki recipe आपके साथ शेयर करेंगे। मात्र आधा कप दूध से हम ये रेसिपी बनाएँगे। तो चलिए फटाफट इसकी रेसिपी तैयारी करते हैं बनाने की। इसके लिए हमने लिए एक कढ़ाई जिसको गैस पे रख दिए हैं। गैस को हमने ऑन कर दिए हैं। अब उसमें हमने आधा कप दूध डाले हैं। अब गैस को थोड़ा सा ना मीडियम मतलब कि स्लो में कर देंगे, धीमी आंच पे। गैस की आँच एकदम धीमी कर देंगे। फिर थोड़ा सा उसको मिक्स करने के बाद दूध में हम डाल देंगे शक्कर। आप मीठा अपने हिसाब से डालें जितना आपको पसंद है। हमने बड़े वाले चम्मच से डेढ़ चम्मच शक्कर डालें और इसको अच्छे से हम ना दूध में मिक्स कर लेंगे चीनी को। इस तरीके से हम चलाते रहेंगे कि दूध बर्तन में चिपके नहीं, इस तरीके से चलाते रहेंगे। फिर जब दूध को अच्छे से चीनी मिक्स हो जाए तो उसमें हम एक बड़े चम्मच घी डाल दिए। घी को भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। जब अच्छे तरीके से इसमें खौलने लगे तो उसमें हम डाल देंगे एक कप मिल्क पाउडर और उसको भी अच्छे तरीके से हम मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए एकदम गैस की आंच धीमी रखेंगे और फिर धीमी आंच पे इसको मिक्स करेंगे जिसमें इसमें एक भी गुठलियाँ ना रहे और धीरे धीरे इसको अच्छे तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। ये बर्फ़ी आप एकदम फटाफट घर में मुश्किल से दस से पंद्रह मिनट में ये तैयार कर लेंगे। और घर में बेसिक सामान से भी ये रेसिपी बन सकती है। इस तरीके से फेंटते हुए हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लिए हैं। देख सकते हैं आप इसको। जब इस तरीके से एकदम पूरी अच्छे तरीके से मिक्स हो जाए तब तक इसको मिक्स करते रहेंगे हम। और ये बर्फ़ी इतनी टेस्टी लगेगी खाने में कि आप मार्केट से ला के खाना भूल जाएंगे। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा इस तरीके से बना के। इस तरीके से हमारा हो चुका है तैयार। देख सकते हैं सूख के कितने अच्छे हो गए। इस तरीके से डो तैयार हो जाते हैं दूध से। अब इसको हम गैस को ऑफ़ कर देंगे। फिर हमने एक ले लिए हैं प्लेट। आप प्लेट या थाली कोई भी चीज़ ले लें। फिर इसमें हम थोड़ा सा लगा देंगे घी, जिससे कि बर्फ़ी हमारी अच्छे से कटेंगे तो निकल जाए। थोड़ा सा इसमें घी लगा देंगे। अब जो हमने तैयार किए हैं खोआ दूध से, उसको इस पर हम डाल देंगे। इस तरीके से फैला देंगे। इस तरीके से आप इस जब अच्छे तरीके से जब फैल जाए तो फिर इसमें हम डाल दिए हैं बादाम, जो कि एकदम हमने बारीक बारीक काट लिए थे बादाम को। आप चाहें तो अपनी पसंद की कोई भी इसमें ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। हमने सिर्फ बादाम डाले हैं। और इसको भी चम्मच से हल्का दबा दबा देंगे कि अच्छे तरीके से ये अंदर तक चला जाए बादाम हमारी। इस तरीके से फैला देंगे अच्छे तरीके से।
और अब इसको हम डाल देंगे फ्रीज़र में पाँच मिनट के लिए कि अच्छे तरीके से जल्दी से जम जाए। बर्फ़ी है हमारी। अब इसको हम डाल दे रहे हैं फ्रीज़र में। ये दस मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं कितने से टाइट हो गए हैं। और इस तरीके से हम बर्फ़ी का शेप दे देंगे इसमें काट के। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, आपके घर वाले को बहुत पसंद आएँगे ये रेसिपी और ये फटाफट बन भी जाएँगे। और अगर ये रेसिपी हमारी पसंद आए तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट ज़रूर करें कि कैसी लगी ये रेसिपी हमारी आप लोगों को। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें ये रेसिपी को। और इस दिवाली आप लोग कोशिश करें कि ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें। और इस तरीके से देख आपसे बात करते करते हमारी बर्फ़ी जो भी कट चुकी है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आप अपना ध्यान रखें। Take care. Bye bye.